लिखित शब्द का इतिहास। टेक्स्ट तथा संकेतों का संचार के लिए प्रयोग का इतिहास ज़्यादा प्राचीन नहीं है और इसका विकास आज से 6000 वर्ष पहले भूमध्य सागरीय उर्वर अर्धचंद्र क्षेत्र मेसोपोटामिया, मिस्र, सुमेरिया तथा बेबीलोनिया में हुआ, जहाँ सबसे पहले अर्थपूर्ण चिन्ह मिट्टी की तख्तियों पर कुरेदे गए थे और उन्हें धूप में सुखाया गया था। सबसे पहले जो संदेश लिखित में संचारित हुए थे, उनमें मुख्य रूप से मानव प्रबंधन, राजनीति तथा करों से संबंधित सूचनाएँ थीं। क्योंकि इस नए माध्यम में निर्बल मानव द्वारा कंठस्थ करने की ज़रूरत नहीं थी, इसलिए लिखित संदेश उच्च वर्ग के लोगों में प्रचलित हो गया। आज टेक्स्ट तथा इसे पढ़ने की क्षमता ने शक्ति तथा ज्ञान के दरवाजे खोल दिए हैं। सभी आधुनिक संस्कृतियों में पढ़ना तथा लिखना एक अति आवश्यक योग्यता मानी जाती है। अब शब्दों में आपके निपुणता के आधार पर आपको डॉक्टरेट की भी उपाधि मिल सकती है। टेक्स्ट अभी भी उन सूचनाओं को पहुंचाते हैं जिनके प्रभावी अर्थ हों। पंद्रहवीं शताब्दी में जब पूरे यूरोप में चर्च का बोलबाला था, योहानेस गुटेनबर्ग, जो कि मिंज, जर्मनी में एक प्रशिक्षित स्वर्णकार थे, ने प्रिंटिंग प्रेस के लिए मूवेबल टाइप का आविष्कार किया। इस नए आविष्कार का प्रयोग उसने धार्मिक ग्रंथों, इंडल्जेंस स्लिप तथा होली बाइबल छापने में किया। इंटरनेट तथा वर्ल्ड वाइड वेब की वृद्धि के बाद टेक्स्ट और भी महत्वपूर्ण हो गया है। वास्तव में वेब की मूल भाषा एचटीएमएल यानी हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है, जो प्राथमिक रूप से सरल टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स, जिसमें कभी-कभी ग्राफिक जैसे चित्र भी होते थे, को कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाने के लिए डिज़ाइन किया गया था। हम इंटरनेट को ऐसे माध्यम में सर्व कर सकते हैं जो पुस्तक के पन्नों से ज़्यादा भरपूर होती है। जैसे जैसे वेब परिपक्व होगा, लोगों के सूचना को एक्सेस तथा उपयोग करने के तरीकों पर इस टेक्स्ट आधारित माध्यम का सामाजिक प्रभाव बहुत ही गहरा होगा। टेलीविज़न, जिसमें ध्वनि तथा चित्र से समाहृत माध्यम है, जिसमें कुछ टेक्स्ट हेडलाइंस निष्क्रिय दर्शक के समझ के सबसे निचले स्तर पर होते हैं। इससे अलग वेब एक सक्रिय अनुभव देता है जिसमें दर्शक के लिए पर्याप्त विकल्प होते हैं, जो एक तेज दिमाग वाले के लिए भी चुनौतीपूर्ण होते हैं। अर्थ की शक्ति। एक अकेले शब्द में सैकड़ों अर्थ छिपे हुए हो सकते हैं। अतः जब आप टेक्स्ट का उपयोग करना प्रारंभ करें तो विशिष्ट शब्दों के चयन में परिशुद्धता तथा संक्षिप्तता का विकास करना महत्वपूर्ण हो जाता है।
multimedia में ये वो शब्द होंगे जो आपके टाइटल, मेन्यूज, नेविगेशन एड्स के साथ साथ आपके वर्णन तथा विषय वस्तु में शामिल होंगे। multimedia ऑथर्स शब्दों, चिन्हों, ध्वनि तथा चित्रों को बुनते हैं और टेक्स्ट को इनके साथ मिश्रित कर एकीकृत या इंटीग्रेटेड टूल्स तथा इंटरफेस का निर्माण करते हैं, जो संदेश तथा डेटा के उपार्जन, प्रदर्शन या डिस्प्ले तथा प्रसारण में काम आते हैं। अपनी आँखें बंद करें और टेक्स्ट को सुनें। आपके मस्तिष्क में कौन सा चित्र बनता है? समुद्र की लहरें, बच्चे का रोना, रात का अंधेरा, उल्लू की भेदती हुई ध्वनि। अब अपनी आँखें खोलें। इनमें से प्रत्येक ध्वनि हमारे मस्तिष्क में एक चित्र बनाती है। ये सभी अमिश्रित संवेदी संदेश आपके लिए महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वे आपके लिए कुछ अर्थ रखते हैं। वास्तव में सिर्फ़ आप ही जानते हैं कि कौन सा शब्द आपको गुस्से में पागल कर देगा या फिर एकांत दो लोगों को रात के भोजन पर आपको लुभाते हुए प्रसन्न कर देगा। इन शब्दों के अर्थ हैं। निम्नलिखित में से किस विकल्प का आप चयन करना चाहेंगे? पीछे जाएँ या पिछला, छोड़ दें या बंद करें? बहुत अच्छा, और उत्तर सही था। शब्द तथा चिन्हों के कोई भी रूप, बोलचाल या लिखित, सबसे सामान्य सूचना देने की प्रणाली हैं। वे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सबसे ज़्यादा समझे जाने वाले अर्थ सही तथा विस्तार में देते हैं। इसी कारण वे multimedia menu, navigation system, keyword list तथा विषय वस्तु के अत्यावश्यक अंग हैं। यदि आप श्रेष्ठ शब्दों के उपयोग के लिए समय निकालेंगे तो अपने आप और अपने यूज़र्स को लाभ दे पाएँगे। टेक्स्ट के द्वारा एसएमएस तथा ट्विटर। यहाँ दिखाए गए चित्र को देखें। इनमें से कितनों का आप प्रतिदिन उपयोग करते हैं? क्या इनसे भी ज़्यादा कुछ और हैं जो आप उपयोग करते हैं? इन सब का अर्थ क्या है? आज के दौर में एसएमएस शब्दों के शब्द विन्यास में आया परिवर्तन मुख्यतः तकनीकी सीमाओं के कारण आया है, क्योंकि एसएमएस या short message service text messages जो कि सोशल नेटवर्किंग साइट्स जैसे कि ट्विटर तथा फेसबुक पर बहुत प्रचलित हैं, सिर्फ़ 160 कैरेक्टर्स प्रति मैसेज या 140 बाइट्स की ही अनुमति देते हैं। टेक्स्ट आज मानव से मानव के बीच के डेटा संचार का सबसे व्यापक रूप है। विश्व भर में प्रतिवर्ष तीन अरब से ज़्यादा लोग टेक्स्टर्स खरबों शॉर्ट टेक्स्ट मैसेजेस एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में भेजते हैं।
इसलिए कई भाषाओं के यूजर्स ने बहुत जल्द ही शब्दों के शॉर्टकट को अपनाया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अर्थ को कम से कम कैरेक्टर्स पर पैक किया जा सके। इमोटिकॉन्स। टेक्स्ट आधारित परिवेश में अर्थ को स्पष्ट करने वाले ये शॉर्ट हैंड शॉर्टकट्स क्या हमारी भाषा को भद्दा बना रहे हैं? या फिर क्या वे हमारे संचार का रूपांतरण कर रहे हैं? उदाहरणतः, आप चाहे कितने भी मुंहफट या निष्ठुर हों, परंतु यदि आप अपने कथन के बाद पलक झपकाते हैं या स्माइली देते हैं तो आपकी बात गंभीर नहीं रह जाती। आपने किसी को फटकार तो दिया, परंतु नरम अंदाज में। क्या यह निष्क्रिय आक्रामक संस्कृति में बदलता जा रहा है या फिर एक निष्क्रिय आक्रामक लिखित संस्कृति में? ट्वीट इमेज पर ध्यान दें। इससे आप क्या समझ सकते हैं? 140 अक्षरों से कम के इस संग्रह में हमें कई मुख्य बिंदु तथा सोर्स के लिए एक हाइपरलिंक दिया गया है, परंतु बिना किसी यथोचित वाक्य संरचना के। फिर भी इस ट्वीट से हम कुछ अर्थ निकाल ही सकते हैं। एक, तीन प्रतिशत अखबार ऑनलाइन पढ़े जाते हैं। दो, ऑनलाइन या प्रिंट के लिए न्यूज़पेपर इंप्रेशंस पर ब्लॉग पोस्ट की साइट। तीन, धारणा है कि पाठक आधे पृष्ठ ही देखते हैं। चार, एक और धारणा यह भी है कि वे सभी लेख पढ़ते हैं तथा पाँच, कले का तीव्र विश्लेषण। multimedia के एलिमेंट्स। एमएमएस यानी multimedia मैसेजिंग सर्विस के आगमन से जो तीन लाख पचास हजार बाइट प्रसारण की अनुमति देता है, शायद ये शॉर्टकट शब्द विन्यास लुप्त हो जाएं, लेकिन शायद नहीं भी।